हेलो फ्रेंड्स कैसे हो आई हो आप सबस्चे होंगे तो मेरे चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत हैं तो आज मैं बना रहा हूं दूद्दी के मूटिये जो यह खाने में बहुत ही टेस्ट लगते हैं और अच्छे ब्रेकफास्ट में या कैसी भी साथ खा सकते हैं और यहां पर आटा लिया है मैंने और जो देनिया लिया है बेसन लिया है सुजी लिया है बड़ावला और एक चमस सुगर लिया है और अजवान लिया और देल लिया है और लसन अधरक बिर्ची लिया है और मसला में सुखा मसल लिया है और यहां पर मैं लोके को कद्दू कस कर के फिर सको आटे में डालूंगा तो पहले में मैं बेसन और सूची को मिक्स कर लिए ताहूं आटे में हम अच्छे से मिक्स करना है और अब हम डाल देंगे लोकी और लोकी के साथ है हम डालेंगे नमक, स्वादनों सार और डालेंगे दही डाल देंगे और ओयल डाल देंगे दन्या डाला है और जिरा डाल दिया आजवाइन डाला और रहींग डाल रहा हूं और अले सण अद्र का बेश्ट मिड्ची नेयुसी का और अंडु आण या पर मेर लाल मिड़्ी डाल द डाला हूं अगर तुकी कम खाते तो कम डाला है याँ तोगा से मिक्स करेंगे हम इसे और इसका एक अच्छा से डो बना लेंगे अगर आप मैं चैनल पर न्यू हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक भी करें और यहां पर मैंने डो लगा दिया अठागा और इसमें मैं बिल्कुल भी पाने के जरूत नहीं कि सब सिर्प दही और दुद्धी में भी पाने रहता है उससे हमारे काम हो गया था पूरा और आप मैं लिए इटली का कोकर जिसमें मैंने पाने डाल कर दिया गरम करणे के मैं वोईल लगा जिया है इस इस्टेंड में ताकि हमारे डुद्धी के रोल है जो चिपके नहीं अंदर तो यहां पर मैं रोल बना लूँगा है कि साइज आप अपने इसाप से कर सकते हैं चोटी बगी और मैं इस परकार से रोल कर रहा हूं और इसे सारे रोल बना लिए हमें ने और अब मैं इसे ठाक भीएंगा और कम से कम 25 मिनट तक इसको लोग प्लेम पर पकाएंगे तोड़ा सार वर 25 मिनट हो गया है हमारा और अब हम इसे ओपन करेंगे और 25 मिनट बात देखे हम इनने चेक क्या था चकू के चिपकता नहीं तो पक गया था हमारा इचा से तो एक में चिम्टे के साथ से मैं इनको बाहर निकाल दे और इनके गटे कर दूंगा तो यहां पर तो यहां पर मैंने तेल ले लिए हैं और इसका आप हम चोक लगाएंगे तो यहां मैं डाल दी राई और तील डाला बहुत सारा और हींग बता डाला और हींग डाल रहा हूं और अब हम डाल देंगे इसमें के यह गटे तो अगर यह मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो और पर आपके लिए न्यू है या फिर आपने बनाए कैसी बनने है एक बार बनाकर जुरूर ट्रै करें और मुझे कमेंट करके बताए आपके रिसी पर कैसी बने और यहां पर मैं लाल मीर्स और तोगा चार्ट मसला डाल रहा हूं ताकि इसे अच्छा टेस्ट है हमारा है और दाला और अच्छा मिक्स करेंगे और 2 बिनित तक पकाएंगे ठाली डख कर इसे और 2 विनित हो चेहां और हमारे हो यह गट्टे बहुत भी शॉप्ट और हमारे हो इसे दही की चाहिए कर दोखें के साथ या फिर दिन चटाई के साथ और सोच के साथ खाए थैंक्स वाचिक बाइ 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 टेकर आप्रेंस